Hello friends, welcome back to my channel Sanskar Women Trends. आज के वीडियो में हम simple plazzo की कटिंग बता रहे हैं। इस वीडियो में हम सिर्फ कटिंग बता रहे हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी stitching बताएंगे और पॉकेट कैसे अटैच किया जाता है। plazzo बनाने के लिए मैंने लिया है 1.5 मीटर फैब्रिक। इसको हमने 4 लेयर्स में ऑन फोल्ड करके रखा हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, ये 4 लेयर्स हैं हमारे, जो कि plazzo की पूरी लेंथ होगी इस तरह से। इसकी फुल लेंथ हम 38 रख रहे हैं। ये हमारे plazzo का बॉटम, बॉटम लिया है मैंने 13 इंचेस। हम इसको 12.5 इंचेस रखेंगे, इसलिए मैंने 13 इंचेस लिया है, सिर्फ हाफ इंच एक्स्ट्रा क्योंकि हमें ओवरलॉक करना है। ऊपर से मैंने 2 इंचेस लिया है। यहाँ हम इलास्टिक डालकर इसको फोल्ड करेंगे और हम 40 की मेज़रमेंट से बना रहे हैं। 40 का 1/4 हुआ 10, 10 में हम 2 इंचेस और प्लस करेंगे, टोटल हो गया 12 इंचेस। यहाँ से हमने लिया है 14 इंचेस, जो कि हमारा आसन है, और यहाँ से हमने फिर से 2 इंच एक्स्ट्रा लिया है। उसके बाद हमने ये शेप दी हुई है। अब हम वापस अपने बॉटम की तरफ आते हैं। ये हमारा बॉटम और ये हमारा आसन। यहाँ पर इस तरह से हम एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे और इसी के अकॉर्डिंग हम इसे कट करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप वेस्ट में से इसे फिट पहनना चाहते हैं तो 1 इंच और माइनस कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे माइनस नहीं किया है क्योंकि ये स्ट्रेचेबल फैब्रिक नहीं है। इस तरह से ऑन फोल्ड है। यहाँ पर हमारा पॉकेट अटैच होगा, उसके लिए हमें इसे कट करना पड़ेगा। आप चाहे तो इसे पूरा भी कट करके जॉइंट कर सकते हैं और आप चाहे तो इसे थोड़ा सा भी कट करके जॉइंट कर सकते हैं पॉकेट को। अगर आपको पॉकेट जॉइंट नहीं करना है तो आप इसको यहाँ से स्टिच कर लीजिए। यहाँ पर हमने इलास्टिक के लिए मार्किंग की है, तो इसको यहाँ से फोल्ड कर देंगे इलास्टिक डाल के, और लास्ट में हम अपना बॉटम यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी simple plazzo की कटिंग। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको stitching बताएंगे इसकी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।